नमस्कार, कीकेड में डिजाइनिंग प्रेंटेड सरकेट बोल्ड के इस फोकन टुटोरियल में आपका स्वाकत है। इस टुटोरियल में हम सीखेंगे कीकेड में प्रेंटेड सरकेट बोल्ड को डिजाइन करना। इस टूटोरियल के लिए हम ओपरेटिंग सिस्टम के रूप में Ubuntu 12.04 के साथ KeyCad version 2011-05-25 उपयोग कर रहे हैं। Electronic Circuit की बुनियादी जानकारी इस टूटोरियल के लिए पूर्व अवशकता है। यूजर को यह भी पता होना चाहिए कि KeyCad में Circuit Schematic कैसे डिजाइन करते हैं। KeyCad शुरू करने के लिए Ubuntu desktop screen के उपर बाइकोने पर जाएं। पहला आइकन जो डैश होम है उस पर क्लिक करें। सर्च बार में KeyCad लिखें और Enter दबाएं। यह कीCad में विंडो खोलेगा। इस स्कीमा खोलने के लिए उपरी पैनल पर जाएं। और इस स्कीमा टैब पर क्लिक करें। एक Info Dialog Box खोलता है जो कहता है कि यह स्कीमाटिक नहीं ढूंड सकता। ओके पर क्लिक करें। हम AStable Multivibrator का स्कीमाटिक प्रियोग करेंगे जो पहले बनाया गया था। ऐसा करने के लिए मैं File Menu पर जाऊंगी, Open पर क्लिक करूंगी। वो फोल्डर चुने जिसमें File Save की गई है। प्रोजेक्ट1.hch चुने और Open पर क्लिक करें। मैं Window Resize करूंगी। अतहा अब मैं Open पर क्लिक करूंगी। यह है इस Circuit Schematic खोलेगा। मैं Mouse का Scroll बटन प्रियोग करके Zoom In करूंगी। इस Circuit के लिए हमने Net List को पहले ही बना लिया है। और सम्मंदित Footprints के साथ घटकों की Mapping कर ली है। अगली Step, Printed Circuit Board Layout यानी विन्यास बनाना है। इसके साथ शुरू करने के लिए E-Schema Window के उपरी पैनल पर इस्थित Run PCB New बटन पर क्लिक करें। यह PCB New Window खोलेगा। एक Info Dialog Box दिखता है, जो बताता है इसे Project1.brd नहीं मिला। इस Dialog Box को बंद करने के लिए OK पर क्लिक करें। अब आप PCB New Window के उपरी पैनल पर Read Net List बटन पर क्लिक करके Footprints को Import कर सकते हैं। यहां Net List बिंडो खुलती है। सारी Default Settings को ऐसे ही रहने दें। Browse Net List फाइल्स बटन पर क्लिक करें। यह Select Net List विंडो खुलेगा। बहतर द्रश्य के लिए अब मैं इस विंडो को Resize करूँगी। वांचित डिरेक्टरी से Project1.net फाइल चुने। और Open पर क्लिक करें। Read Current Net List बटन पर क्लिक करें। यह चतावनी दिखाएगा कि Project1.CMP नहीं मिला। OK पर क्लिक करें। अब Close बटन पर क्लिक करके Net List विंडो बंद करें। आप देख सकते हैं कि सारे Footprints इंपोर्ट किये गए हैं। और PCB New Window के उपरी बाइकोने में रखे गए हैं। अब हम सारे Footprints को PCB New Window के बीच में रखना चाहते हैं। इसके लिए PCB New Window के उपरी पैनल पर स्थित, Manual & Automatic Move & Place of Modules बटन पर क्लिक करें। अब PCB विंडो के बीच में एक बार राइट क्लिक करें। Globe, Move & Place पर जाएं। फिर Move All Modules पर क्लिक करें। यह Confirmation Window खोलेगा, Yes पर क्लिक करें। भैतर द्रश्य के लिए अपने माउस के स्ट्रोल बटन से जूम इन करें। आप Footprints के Terminals को जोडने वाले सफेद तारों को देख सकते हैं या नहीं भी देख सकते हैं। अगर आप इन्हें नहीं देखते तो PCB New Window के By Panel पर इस्थित, Show और Hide Board रेट्सनेस्ट बटन पर क्लिक करें। सफेद तारों को Air Wires भी कहते हैं। अब हम Module को व्यवस्थित करेंगे जिससे कम से कम Air Wires एक दूसरे को क्रॉस करें। अब IC 555 Footprint पर राइट क्लिक करें। Footprint विकलप पर जाएं और Move पर क्लिक करें। आप देख सकते हैं कि Footprint करसर से जुड़ गया है। आप देख सकते हैं कि Background में प्रदर्शित Grid के अनुसार घटक घूमता है। जहां आवशक हो एक बार क्लिक करके घटक को वहीं इस्थित करें। मैं इसे यहां इस्थित करने वाली हूँ। PCB New Window के उपरी पैनल पर Grid Options ड्रॉपडाउन मेन्यू प्रियोग करके Grid के अंतराल को बदलना संभव है। अभी के लिए हम Default Value जो की 1.270 है के साथ आगे बढ़ेंगे। घटकों को घुमाने के लिए आप Shortcut की M भी प्रियोग कर सकते हैं। उधारान सरूप मैं आपको दिखाती हूँ की Capacitor को कैसे घुमाते हैं। करसर को Capacitor पर रखें। M दबाएं। Module करसर से जुड़ जाएगा। जहां आवशक है आप इसे ले जा सकते हैं। घटक को इस्तित करने के लिए एक बार क्लिक करें। घटक को घुमाने के लिए R दबाएं। उधारन सरूप अब मैं रजिस्टर यानि प्रति रोज को घुमाती हूँ। करसर को रजिस्टर पर रखें और R दबाएं। उसी प्रकार आप सारे घटकों को व्यवस्थित कर सकते हैं। AirWires के बीच कम से कम प्रतिछे दन प्राप्त करने के लिए मैंने पहले ही फुट्प्रिंट्स को व्यवस्थित कर लिया है। यह है यहां प्रदर्शित हैं। अब हमें इन AirWires को वास्तविक ट्रैक्स में बदलने की जरूरत है। PCB New Window के दाईं तरफ लेयर टैब के नीचे अगर बैक लेयर चैनेद ना हो तो इसे चुने बैक लेयर हरे रंग से दिखाई गई है। चैनेद लेयर छोटे नीले एरो से दिखाई गई है। ट्रैक्स बनाने के लिए PCB New Window के दाईं पैनल पर इस्थित एड़ ट्रैक्स एंड वायर बटन पर क्लिक करें। अब R1 के नोड्स में से किसी एक पर क्लिक करें। फिर हम R2 के नोड्स पर डबल क्लिक करेंगे जहां तार जोड़े जाने की जरूरत है। उसी प्रकार हम रजिस्टर R3 और क्पैसिटर C1 के बीच एक अतिरिक तार जोड़ेंगे। अब हम R3 के नोड्स में से किसी एक पर क्लिक करते हैं। तार की दिशबदलने के लिए एक बार क्लिक करें। फिर हम C1 के नोड्स पर डबल क्लिक करेंगे जहां तार जोड़े जाने की जरूरत है। बना हुआ हरा ट्रैक प्रिंटेड सरकेट बोर्ड पर बने हुए वास्तविक कॉपर पास को दर्शाता है। ट्रैक की चौड़ाई बदलना भी संभव है। PCB न्यू विंडो के मेन्यू बार में डिजाइन रूल्स मेन्यू विकल पर क्लिक करके यह किया जा सकता है। ऐसा करने के लिए ट्रैक विट की वैल्यू पर डबल क्लिक करें। टाइप करें 1.5 और एंटर दबाएं। ट्रैक बनाने के लिए हम की बोर्ड पर X की भी प्रियोग कर सकते हैं। अब मैं आपको यह दिखाती हूँ। LED D1 के नोड में से किसी एक पर करसर रखें। X की दबाएं। फिर हम R3 के नोड पर डबल क्लिक करेंगे जहां तार जोड़े जाने की जरूरत है। आप देख सकते हैं कि ट्रैक की चड़ाई बढ़ गई है। इस तरह से आप Board के डिजाइन को पूरा कर सकते हैं। जहां मैं ने इस Board के लिए डिजाइन पहले ही पूरा कर लिया है। अब मैं पूरी की की गई डिजाइन Board फाइल खोलती हूँ। हमें इस डिजाइन को पूरा करने के लिए PCB Edges बनाने की भी जरूरत है इसके लिए हमें PCB New Window के दाइन तरफ Layer Tab से PCB Edges विकल्प चुनने की जरूरत है अब Layout Editor Window के दाइन पैनल पर इस्थित Add Graphic Line और Polygon बटन पर क्लिक करें अब इस Printed Circuit Board के चारो तरफ एक rectangle बनाते हैं Layout के उपरी बाइन तरफ क्लिक करें करसर को दाइन तरफ शैतिज दिशा में ले जाए लाइन की दिशा बदलने के लिए एक बार क्लिक करें करसर को उर्धवादर नीचे की ओर ले जाए उसी प्रकार हम rectangle पूरा कर सकते हैं अब मैं यह rectangle पूरा करती हूँ Left Mouse बटन पर डबल क्लिक करके rectangle को समाप्त करें अब File Menu पर क्लिक करें और Save विकल्प पर क्लिक करें ध्यान दें कि यह File.brd extension के साथ Save की गई है यह AStable Multivibrator Circuit के लिए Board Layout को पूरा करता है इस टूटोरियल में हमने PCB निव प्रियोग करके KeyCad में Printed Circuit Board डिजाइन करना सीखा निमने लिंक पर उपलब्द वीडियो देखें यह Spoken Tutorial Project को साराइशित करता है अच्छी bandwidth ना मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं इस पोकन टूटोरियल प्रोजेक्ट टीम इस पोकन टूटोरियल का उप्योग करके कारेशा लाएं चलाती है ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को प्रमान पत्र देते हैं अधिक जानकारी के लिए क्रपया Contact at spoken-tutorial.org पर लिखें इस पोकन टूटोरियल प्रोजेक्ट Talk to a Teacher प्रोजेक्ट का हिस्सा है यह भारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से राश्ची साक्षर्ता मिशन द्वारा समर्थित है इस मिशन पर अधिक जानकारी spoken-tutorial.org nme ict-intro पर उप्लाब्द है IIT Bombay से मैं शूती आर्रे आपसे विदा लेती हूं हमारे साथ जुडने के लिए धन्यवाद